नमस्कार, आप देख रहे हैं JTN NEWS INDIA और इस वक्त हमारे साथ INTUC के राष्ट्रीय महामंत्री Sanjay Singh ji मौजूद हैं। संजय जी, सबसे पहले तो स्वागत आपका JTN NEWS INDIA पे। और केंद्र सरकार के द्वारा जो परिवर्तन हुआ अभी पेंशन रूल में कि जो केंद्र सरकार के कर्मचारी हैं अगर वो काम में अगर कोताही बरतेंगे तो उनका पेंशन और ग्रेजुएटी रोक दिया जाएगा। आपको लग रहा है कि ये एक ऐसा जन विरोधी या मजदूर विरोधी स्टेप है जिसका विरोध INTUC कर रही है, या INTUC का रुख क्या है?
नहीं, निश्चित रूप से देखिए, कोई भी किसी भी व्यक्ति को प्रताड़ित करना उसका विरोध INTUC करती है। अगर कोई जानबूझकर अगर कोई व्यक्ति मान लीजिए ऐसा काम करता है तो निश्चित रूप से कानून के दायरे में उसके लिए सज़ा का प्रावधान है, लेकिन इस चीज़ को बोल के किसी को डराना धमकाना उसका हम विरोध करते हैं।
संजय जी, एक और सवाल है, वो ये है कि 70% से ज़्यादा जो पीएसयू सेक्टर्स हैं या जो सेंट्रल गवर्नमेंट जो सेक्टर्स हैं, सब में ठेका मजदूरों को दे दिया गया आउटसोर्सिंग के जरिए। एक और कॉन्सेप्ट है, आपके पार्लियामेंट से पास किया हुआ एक्ट है, अप्रेंटिस एक्ट। तो आपको लगता है कि आउटसोर्सिंग और अप्रेंटिस एक्ट के कारण सबसे अधिक शोषण आज के समय में मजदूरों का भारत में हो रहा है? INTUC प्रभावी रूप से विरोध नहीं कर पा रही है, केंद्र सरकार के सामने यूनियन कमजोर है क्या, टिक नहीं पा रही है?
नहीं, केंद्र सरकार के साथ यूनियन कमज़ोर नहीं है, इसलिए कि केंद्र सरकार कुछ यूनियनों को पकड़ के अपने समर्थन में भी रखी है, लेकिन बाकी जो है INTUC के नेतृत्व में भी जो है सी टू, एटक, एच एम एस इस टाइप से जो लोग हैं हम लोग विरोध कर रहे हैं। लेकिन जो सहयोग नीचे लेवल पे मिलना चाहिए, जब कोई हम सेंट्रल ट्रेड यूनियन के द्वारा कोई हड़ताल या किसी चीज़ का आह्वान किया जाता है तो आप भी देखे होंगे कि जनता का और मजदूरों का जो समर्थन मिलना चाहिए वो उतना मात्रा में नहीं मिल पा रहा, जिसकी तैयारी हम आगे कर रहे हैं कि हम और कारगर ढंग तरीके से आंदोलन को सफल बनाएँगे, तभी सरकार को समझ में आएगा। अभी तक ऐसा देखा गया कि दो दिन एक दिन की हड़ताल से सरकार के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। सरकार को तो रूटीन में जो है साल में एक दिन दो दिन बंद करते हैं, फिर तो सरकार कारखाना चलता है, उत्पादन होता रहता है। तो आगे हम लोग भी कोई ऐसा रास्ता अख्तियार करने के की तैयारी कर रहे हैं कि सरकार के ऊपर किस तरीके से हम प्रभावी दबाव कायम कर सकें, तो उसकी तैयारी हम लोग भी करें। इसलिए देखिए, हम लोग कभी हड़ताल के पक्षधर नहीं हैं। हड़ताल से सिर्फ सरकार का नुकसान नहीं होता, नेशन का नुकसान होता है। ये कारखाना किसी सरकार की नहीं है, कोई मोदी जी का घर घर की राष्ट्रीय संपत्ति है।
राष्ट्रीय संपत्ति है।
तो हमारा संगठन का ये शुरू से मानना रहा है कि राष्ट्रीय उत्पादन की क्षति करना कहीं से भी उचित हम नहीं मानते हैं। लेकिन अगर कोई फांसीवादी सरकार बैठी है जो यही चीज़ करने के बाद ही सुनेगी, तो उसकी तरफ भी हम लोग अभी लामबंद हो रहे हैं। और आगे आने वाले दिनों में आपको दिखेगा कि सरकार किस तरीके से, जैसे किसान आंदोलन के सामने झुका, और अब सरकार को अगर डर नहीं है तो अभी चार, चार कानून तो बना लिए लेकिन लागू तो नहीं कर पाए। और साल भर से सुन रहे हैं कि चार कोड बन गया है, नहीं लेबर कोड में भी जो बदलाव, लेकिन अभी लागू तो नहीं कर पा रही है।
कृषि, कृषि कानून जो है लेबर, लेबर एक्ट को लेकर
तो सरकार को कहीं न कहीं तो है कि अगर ये हम लागू करेंगे तो एक बार विद्रोह बहुत तगड़ा होगा तो सरकार संभाल नहीं पाएगी।
और सरकार संभाल नहीं पाएगी। संजय जी, इस वक्त आप बोकारो में हैं और बोकारो स्टील की हम लोग बात कर लेते हैं कि यहाँ के जो ठेका मजदूर हैं, जो कम लगभग साढ़े दस हज़ार एम्प्लॉई हैं कंपनी के स्क्रॉल पे, लेकिन पचास हज़ार के आसपास जो ठेका मजदूर है जिनके दम पर बोकारो स्टील प्लांट चल रहा है, उनके साथ जो आउटसोर्सिंग कंपनियाँ हैं, जो ठेकेदार हैं, वो जिस ढंग का व्यवहार कर रही है, इंटक का क्या रुख है लेकर, उसको लेकर खास करके पेमेंट विड्रॉ करने के बाद ठेकेदार वापस ले रहे हैं, कंपनी को मालूम है ये सच्चाई, लेकिन कुछ भी प्रभावी ढंग से नहीं हो पा रहा है। सबसे अधिक शोषण ठेका मजदूरों का हो रहा है।
नहीं देखिए, ये समस्या कोई बोकारो का नहीं है, लेकिन मैं तो पूरे देश में जाता हूँ, हर इंडस्ट्री के अंदर ये समस्या आ रही है कि ठेका श्रमिक का कहना है कि हमें वेतन तो बैंक के, के माध्यम से, ट्रेड यूनियन ने लड़ाई लड़के बैंक के माध्यम से पेमेंट इतना आसान नहीं था कराना, फिर भी हम लोगों ने लड़ाई लड़ी और उसको लागू कराया। तो हम मजदूरों से भी आह्वान करते हैं कि अगर कोई आदमी आपसे पैसा वापस मांगता है तो यूनियन को तो कौन पैसा वापस मांगता है, यूनियन को जब तक आप बताओगे नहीं, यूनियन पर आप भरोसा नहीं करोगे तो नहीं, यूनियन का हमारे यहाँ बहुत जगह ऐसा हुआ तो हमने वापस भी कराया।
यूनियन को तो जानकारी है,
उसमें अगर वो आएंगे, देखिए होता क्या है कि ठेकेदार को उसका गेट बंद कर देता है, मजदूर किसी के पास जाता नहीं। हमने एनटीपीसी में छत्तीसगढ़ में ये, ये लड़ाई लड़ी और हमने उसमें कामयाबी हासिल की कि एक बार जिसका गेट बंद, हम लोग तो जहाँ यूनियन है और लोग यूनियन के पास आते हैं, तो मैंने ऐसा भी किया है कि कॉन्ट्रैक्टर बदलता है, कॉन्ट्रैक्ट लेबर नहीं बदलता है। हमारे यहाँ तो छत्तीसगढ़ में बहुत सारी इंडस्ट्री में ऐसा हमने कराया हुआ है कि कॉन्ट्रैक्टर भले बदल जाता है लेकिन लेबर वही रहेगा। तो मजदूरों को भी अपने हक के लिए यूनियन के साथ खड़ा होना पड़ेगा। यूनियन के पास कोई हथियार नहीं है कि हम जाएंगे और मैनेजमेंट मान लेगा। हमारे कहना है कि हम अगर किसी के साथ अन्याय हो रहा है तो अन्याय की जानकारी दे, अगर उसका कोई गेट बंद करता है, कुछ करता है, तो यूनियन उसके साथ खड़ी होगी। लेकिन आप कुछ बताओगे नहीं, बाहर जाके बोलने से, अब मान लीजिए हम आज हम, तो मेरा कहना है कि यूनियन के साथ जब तक कोऑर्डिनेशन बनाना चाहिए।
फर्क पड़ता नहीं है, कोऑर्डिनेशन बनना चाहिए। संजय जी, मुझे वाइंड अप करना है, मैं आखिरी सवाल ले रहा हूँ, वो है बोकारो जनरल हॉस्पिटल से जुड़ा हुआ कि जो स्थिति है बोकारो जनरल हॉस्पिटल का, मैनेजमेंट अभी रिनोवेशन का काम कर रही है, लेकिन जो सिनेरियो, जो पैटर्न बना हुआ है मेडिकल ट्रीटमेंट को लेकर के, उसमें कैटेगराइजेशन है, लाल कार्ड, पीला कार्ड, एग्जीक्यूटिव के लिए अलग कार्ड, सुविधाएं भी घट रही हैं बोकारो जनरल हॉस्पिटल में। इंटक क्या मांग करेगी खासकर एम्प्लॉयज़ के ट्रीटमेंट को लेकर बोकारो स्टील मैनेजमेंट से?
नहीं, हम लोग देखिए शुरू से बहुत जगह पे ऐसा हुआ कि जहाँ पर सुविधाएं घटाई गई, तो हम तो मैनेजमेंट से ये मांग करते हैं कि या तो हॉस्पिटल का अपग्रेडेशन करना चाहिए, या अभी देख रहे हैं कि बहुत जगह देखिएगा कि पीएसयू में भी और प्राइवेट सेक्टर में भी हॉस्पिटल को ही प्राइवेटाइज किया जा रहा है, प्राइवेट को हॉस्पिटल दे रहे हैं। तो उसमें क्या हो रहा है कि जब प्राइवेट हॉस्पिटल चलाने लगेगा तो निश्चित रूप से वो जितना खर्च हॉस्पिटल में होना चाहिए वो नहीं होगा। तो हमारा मानना यह है कि उसमें जो है बहुत जो पीएसयू की बात भी नहीं, कुछ प्राइवेट सेक्टर में भी हमने कैशलेस सिस्टम लागू कराया है कि भाई उनको जो है आप कार्ड दे दीजिए, 10 लाख 15 लाख कुछ का एक इंश्योरेंस करा के दे दीजिए, लेकिन हमारा ये मानना है कि जब हॉस्पिटल है, स्टाफ आपने रखे हुए हैं, तो वहाँ पर सुविधाएँ बढ़ानी चाहिए। जो कमियाँ हैं, एक तरफ तो मोदी जी पूरा देश में बोलते हैं कि स्वास्थ्य और शिक्षा को हम फ्री करने जा रहे हैं, जहाँ फ्री है वहाँ भी अब पैसा मांगने की तैयारी हो रही है। तो कथनी करनी में सरकार को भी अपना अंतर दिखाना चाहिए। और हम तो सेल लेवल पे अभी हर हॉस्पिटल का अपग्रेडेशन जो आप बोले कि इनोवेशन हो रहा है, चल रहा है।
चल रहा है,
और भगवान मानेंगे तो ये जो प्रॉफिट का रेशियो कुछ दिन देखिए क्या होता है कि जब पैसा मैनेजमेंट को आता है तो थोड़ा बहुत खर्च करता है। स्टील मार्केट ऐसा रहता है कि तीन से चार महीना मार्केट ठीक रहता है, फिर छः महीना मार्केट डाउन रहता है, तो वो भी एक कारण रहा है। लेकिन आने वाले समय में जो रिपोर्ट सेल की है या स्टील की रिपोर्ट जो आ रही है, स्टील मार्केट अभी चार पाँच साल अच्छा चलेगा, तो निश्चित रूप से ये तमाम समस्याएं, रिनोवेशन कॉलोनी का भी बहुत बहुत जगह है ऐसा कि पुराने मकान है, जर्जर हालत में है, हमने है तो उसका तरफ भी हम लोग बहुत छोटा मकान है, बहुत जगह हमने भिलाई में तो एक एक वर्कर को दो दो क्वार्टर भी दिलाने का काम किया है।
बहुत सारे इश्यूज हैं।
तो यूनियन यहाँ भी उस तरीके से काम करे, लेकिन कर्मचारियों के मैं आह्वान करूँगा कि आप यूनियन पर भरोसा कीजिए और एक यूनियन को आप मजबूत कीजिए।
प्रभावी ढंग
हम धड़े में बटे रहेंगे तो हमारा समस्या भी धड़े में ही रहेगा। तो नहीं कोई हमारी गुटबाजी तो आप देख लिया, सेंट्रल कांग्रेस पार्टी ने क्लियर, भाई देखिए कांग्रेस पार्टी ने भी क्लियर कर दिया, लेबर मिनिस्ट्री ने भी कर दिया कि मेंबरशिप किसके पास है।
गुटबाजी तो आपके यहाँ का एक और समस्या है, आप रूल आउट कीजिए, लोग तो मान रहे हैं, हम लोग तो देख रहे हैं
और हम शुरू से ये बोल रहे हैं, हम तो इसको गुटबाजी इसलिए नहीं मानते कि जो लोग अपने आप को लीडर बता रहे हैं उनके पास यूनियन कौन सी है, मेंबरशिप कहाँ है। आप ही बताएं, जो लोग बोल रहे हैं कि मैं लीडर हूँ तो कहाँ के लीडर हैं?
किसके लीडर है।
जो अगर हम गलत हैं तो हमारे ऑफिस का एड्रेस, कभी ऑफिस का चेहरा नहीं देखे, हमारे दिल्ली ऑफिस का एड्रेस लिख के लेटर पेड में कोई पदाधिकारी थोड़ी बन जाएगा। तो जनता जिसके साथ है, मजदूर जिसके साथ है, आज सरकार की कमेटियों में जहाँ भी बात होती है, NJCS में अगर वो लीडर है तो NJCS में मैं क्यों बैठ रहा हूँ? तो, तो आप, आप भी एक जागरूक पत्रकार जो है वो कोई मतलब समझिए कि आम आदमी नहीं होता, आप भी जागरूक आदमी है, तो आप भी इस चीज़ों को समझते हैं कि जो कौन बरगला रहा है, कौन सही बोल रहा है। तो
चलिए संजय जी, आपने वक्त निकाला बात करने के लिए JTN NEWS INDIA के साथ, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
thank you, thank you.
तो सुना आपने जो INTUC के राष्ट्रीय महामंत्री हैं Sanjay Singh बात कर रहे थे, बहुत सारे मुद्दों पर उन्होंने बात की है। अगली बार एक और मेहमान, और अब तब तक के लिए नमस्कार।
नाला से भी आप लोग आए हैं।